हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। मैं निर्भय सर, आप लोग सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे ऑनलाइन हब EduFiber पे। तो मेरे दोस्त, बहुत दुख ही हो रही है आज हमें। क्यों दुख हो रही है? क्योंकि मैं आज आप लोगों का लाइव क्लास नहीं ले पा रहा हूँ। आज का जो नेटवर्क है ना, आज की जो नेट है वो बहुत ज़्यादा स्लो है। यही कारण है कि आज आप लोगों की क्लास लाइव नहीं चल रही है। आज की जो क्लास है वो मैं आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में सुबह के सात बजे डाल दूंगा। आप आराम से इज्जत के साथ घर में क्या कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। ठीक है मेरे दोस्तों, तो क्या कोई दिक्कत कोई परेशानी है क्या? समझ जाओ, सुबह में लाइव पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? लाइव पढ़ेंगे। क्लियर है? तो चलिए, नो लेट नो वेट, सीधे से हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं और क्लास को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं। आप लोग को काम क्या है, जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों को बुला ले आइए, है ना, अपने चाहने वालों को बुला ले लीजिए, आपसे जो बहुत अच्छे करीबी होंगे उनको भी बुला लीजिए, ताकि आज का जो क्लास है वो बहुत ही बेहतरीन ढंग से वो देख पाएंगे। और झारखंड में चाहे हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की हो, चाहे SSC CGL की हो, चाहे JSSC CGL की हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मैथ आपको उस कदर आपको पढ़ाई जाएगी। तो आप लोगों को क्या करना है, सुबह सुबह क्लास को बढ़िया से इज्जत के साथ देख लेनी है। तो चलिए हम लोग आज की क्लास नंबर एट को क्या करते हैं, शुरू करते हैं। जो हम है वो आज परसेंटेज की क्लास नंबर एट लेने जा रहे हैं। कौन सी क्लास लेने जा रहे हैं? एट नंबर, है ना। एक क्लास और इसका चलेगी, उसके बाद ये चैप्टर पूरी रूप से समाप्त हो जाएगी। नेक्स्ट, ये देखिए आपके पहले क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे ये रहा। जल्दी से बताइए कि क्या इसका आंसर होना चाहिए। तो चलिए मेरे मित्र, आइए सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। लिखा है कि if length of a rectangle is increased by twenty percent, length of a rectangle is increase by twenty percent, यानी कि जो लेंथ है रेक्टेंगल का वो बढ़ चुका है कितना, बीस percent, and breadth is increased by thirty percent, और उसकी जो चौड़ाई है ये भी बढ़ गया है कितना, तीस percent. Then what will be the percentage increase in the area. तो एरिया पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये हमें निकालना है। यदि एक आयत की लंबाई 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 के क्या बोल रहा है, बीस परसेंट की वृद्धि होती है, लंबाई में दे रखा है कितना, बीस परसेंट की क्या वृद्धि, तथा चौड़ाई में तीस परसेंट की वृद्धि, जो ब्रेथ है इसमें भी दे रखा है कितना, तीस परसेंट की क्या वृद्धि। तो अब आप लोग बताओ, अगर लंबाई बढ़ेगा चौड़ाई बढ़ेगा तो भाई रेक्टेंगल की क्या एरिया भी बढ़ेंगे ना। तो वही चीज आपसे पूछा जा रहा है। तो बताइए कि आयत के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगा। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन इस साल JSSC CGL की बात मैंने कर रहा हूं, मैं सेंट्रल लेवल सीजीएल की बात कर रहा हूं। दो हज़ार तेईस का पेपर उठा के देख लीजिएगा, सीजीएल प्री में क्वेश्चन पूछा गया है, सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, सिर्फ वैल्यू चेंज है। क्या है? वैल्यू चेंज है। आइए इसको देखते हैं कैसे इसको बनाते हैं। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, अगर परसेंटेज की ये वाली क्वेश्चन आपके एग्जाम में आती है तो आप इसे कैसे बर्बाद करोगे, आइए हम लोग इसे समझते हैं।
कुछ नहीं करना है प्यारे मित्र। अच्छा बताओ, लेंथ बढ़ रही है, मैंने कल भी आपको बताया था कि बढ़ने से पहले भी तो कुछ ना कुछ लंबाई होगा, तो क्या होगा आइए देखते हैं। लंबाई में जो हो रहा है वो 20% बढ़ रहा है। लंबाई में कितना बढ़ रहा है? 20%। अब आप बताओ लंबाई में कितने बढ़ रहे हैं? 20%। तो 20% का मतलब कितने होते हैं? एक बटा पाँच, यानी कि शुरू में लंबाई कितना होगा? पाँच, तो एक क्या हो गया? बढ़ गया, तो बढ़ गया कितना? एक, तो कितनी लंबाई हो गई आज का? छः, है ना प्यारे मित्र। ये हमारा शुरू की लंबाई है, यानी कि हमारा इनिशियल है, है ना, और ये हमारा आज की लंबाई है, यानी कि टुडे, ये हमारी आज की लंबाई है, इसलिए इसको क्या बोले? टुडे। और ये हमारा इनिशियल की लंबाई है, इसलिए इसको लिखेंगे इनिशियल, ठीक है प्यारे मित्र। अब उसी तरीका से चौड़ाई, चौड़ाई में क्या हुआ है? तीस परसेंट की वृद्धि, तो तीस परसेंट का मतलब होता है तीन बटा दस, यानी कि चौड़ाई पहले दस हुआ करती थी तो आज तीन बढ़ गई, बढ़ गई है तो दस में तीन को जोड़ दो तो आज की चौड़ाई कितनी हो गई है? तेरह। अब कुछ नहीं करना है, अब आप बताना है आपको क्या करना है, आइए देखते हैं। अब बताइए आपको ये लंबाई है और ये हमारा चौड़ाई है, तो शुरू में लंबाई पाँच थी और शुरू में चौड़ाई दस थी, तो भाई आयत का क्षेत्रफल कितना होगा? लंबाई, लंबाई को गुना कर दो चौड़ाई से तो क्षेत्रफल निकल जाएगा पचास, यानी क्षेत्रफल जो थी वो शुरू में पचास थी और आज की लंबाई है छः और आज की चौड़ाई है तेरह, तो आज की लंबाई को आज की चौड़ाई से गुना करोगे तो आज का क्षेत्रफल निकल के आ गया कितना? अठहत्तर। तो आप ये देख पा रहे होंगे प्यारे मित्र, क्या देख पा रहे हैं कि शुरू में जो है वो क्षेत्रफल हुआ करता था पचास, आज जो क्षेत्रफल है वो हो गया कितना? अठहत्तर, यानी क्षेत्रफल में वृद्धि हो गई कितने की? अट्ठाईस की, है ना। और ये वृद्धि कहाँ से हुई है? तो आप बोलोगे सर पचास से। कहाँ से हुई है? पचास से। जवाब देना है परसेंट में, तो सौ से क्या कर लोगे? गुना। ऐसा करने से आपका जवाब परसेंट में आ जाएगा। अब कुछ नहीं करना है, इसको सीधे काट छाट देना है और आंसर आपका तैयार हो जाएगा। पचास से काटिएगा तो ये दो बार में, तो अट्ठाईस गुना दो कितना हो जाएगा? छप्पन परसेंट। तो इस प्रकार जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वो छप्पन परसेंट होगा, यानी जो टोटल इंक्रीमेंट होगी एरिया पर, एरिया में जो वृद्धि होगी वो कितने की हो जाएगी? छप्पन परसेंट, है ना। यही चीज, यही चीज क्या है हमारी है सक्सेसिव, यही चीज क्या है हमारी दोस्त? सक्सेसिव, क्योंकि हम लोग को पता है कि लेंथ को ब्रेथ के साथ जब गुना करते हैं तब निकलता है क्या? एरिया। तो देखो तो यहाँ पर जो एरिया है वो कैसे आ रहा है? लेंथ और ब्रेथ को गुना करने से। तो हम लोग क्या बताए थे कि जब कभी भी एरिया, जब कभी भी रिजल्ट गुना करने से आता है तो वहां पर सक्सेसिव लगता है। तो आप यहाँ पर ये भी लगा सकते थे, ये वाला तरीका कौन सा है ना, ये वाला कितना लेंथ में कितना बड़ा है? बीस, चौड़ाई में कितना बड़ा है? तीस, है ना। तो लेंथ का प्लस बीस और प्लस में क्या कर सकते हो, बीस गुने का तीस और डिवाइड बाई हंड्रेड, ये भी तरीका हम लोग लगा सकते हैं। ऐसा करने से भी आपका जवाब राइट आएगा। तो बताओ बीस और तीस कितना हो जाएगा? पचास, ठीक है प्यारे में, ये जीरो से ये जीरो खत्म, ये जीरो से ये जीरो खत्म होता है, तीन दूना छः है ना, तो पचास प्लस छः यानी कि एरिया में कितने की वृद्धि हो गई, छप्पन परसेंट का। तो ये भी आपका एक तरीका है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C will be the right answer. कोई मेरे भाई बंधु को अगर कोई भी परेशानी होगी तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपका कमेंट को बिल्कुल पढ़ूंगा और आपके प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश करूंगा। तो इस क्वेश्चन को ऐसे भी हम लोग बना सकते हैं और इस क्वेश्चन को ऐसे भी बना सकते हैं, है ना। आइए और मैं अच्छी तरीका से आपको समझाने की कोशिश करता हूं। पिछले क्लास में जब आपको मैं पढ़ाया था तो हम लोग को बताए थे कि ये रहा एरिया। एरिया जो है रेक्टेंगल का वो लेंथ और ब्रेथ के गुना पर आता है। तो हमने बताया था कि अगर लेंथ और ब्रेथ, देखो ये दोनों को गुना करते हैं तो क्या निकल के आती है, एरिया। यानी एरिया डिपेंड करता है लेंथ और ब्रेथ के किस पे, प्रोडक्ट पे। तो जब कभी भी कोई रिजल्ट, देखो ये एरिया, एरिया किस पे आती है, तो लेंथ को ब्रेथ के गुना करने से। तो जब कभी भी कोई चीज गुना करने से आए तो वहां पर किसका इस्तेमाल करते हैं, वहां पर हम लोग इस्तेमाल करते हैं Successive Percent का। किसका इस्तेमाल करते हैं, Successive Percent का। तो हम लोग Successive Percent में सीखे थे एक तरीका, है ना। यहाँ पर लेंथ, लेंथ में कितनी बढ़ रही है, बीस परसेंट, है ना। ब्रेथ में कितनी बढ़ रही है, आप बोलोगे सर तीस परसेंट। तो लेंथ अगर बढ़ेगा और ब्रेथ अगर बढ़ेगा तो एरिया कितने बढ़ेंगे, एरिया पर क्या आपको इफेक्ट पड़ेगा, तो कुछ नहीं करना है। एरिया पर निकालने के लिए बीस प्लस में क्या करना है, तीस, और प्लस में लिखना है बीस और गुने का क्या, तीस, और डिवाइड कर देना है हंड्रेड से। और ये जो आएगा ना वो किस में आएगी, परसेंट में आ जाएगी। अब इसको सोल्व कर दीजिए, आपका आंसर एकदम बारीकी ढंग से निकल कर आ जाएंगे। अब बताओ बीस को तीस से जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे, पचास। नेक्स्ट ये जीरो और ये जीरो से ये दोनों जीरो खत्म, तो तीन दूना कितने हो गए, छह। इन दोनों को जब जोड़ोगे तो हो जाएंगे छप्पन परसेंट। अब मुझे उम्मीद है प्यारे मित्र कि आप बहुत ही बेहतरीन ढंग से इसे समझ पाए होंगे। एक बार कमेंट करके ये बताइए कि क्या ये तरीका आपको समझ में आया है कि नहीं। अगर ये तरीका आपको जरा सा परेशानियां कर रही है, परेशानी दे रही है, तो पिछले जो चार पाँच छः क्लास दिखाए हैं, पढ़ाया हूँ, उसे अगर पढ़ के आ जाइएगा मेरे दोस्तों तो आपकी हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगी। और ये तरीका कभी ज़िंदगी में आपको भुलाने की कोई बात ही नहीं है मेरे दोस्तों। मैं इतने तरीका से बताया हूँ कि सक्सेसिव का कहाँ कहाँ इस्तेमाल करता है, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट आपको बताया हूँ, है ना। बहुत सारे बच्चे को ये पते नहीं होता है कि सक्सेसिव का इस्तेमाल कहाँ करते हैं, और अगर रियल में सक्सेसिव का इस्तेमाल कहाँ करते हैं ये आपको पता चल जाए तो फिर इस टाइप के क्वेश्चन को आप बर्बाद कर दोगे। आओ बर्बाद करने के लिए आज बहुत क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूँ। क्वेश्चन नंबर है मेरे पास कितना, फोर्टी सेवन।
आइए 47 को पहले बर्बाद करते हैं। लिखा हुआ है कि the length of length and breadth of a rectangle are increased by 8% and कितना है 5% respectively, by how much percent will the area of the rectangle increase. देखिए सेम क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है प्यारे मित्र वो आपका SSC CGL 2023, 2023 का प्री का पूछा हुआ है। अब इस क्वेश्चन को कैसे बर्बाद करेंगे वो मैं आपको सिखा रखा हूं। आइए अब कैसे बर्बाद करेंगे, हम कुछ नहीं करेंगे, इसको ऐसे बर्बाद करेंगे। अगर ये क्वेश्चन हमारे पेपर में आते हैं तो हम इसे ऐसे बर्बाद करेंगे। कैसे बर्बाद करेंगे, आओ हमने आपको सिखा रखा है। क्या सिखा रखा है कि एरिया में इंक्रीज कैसे बर्बाद करेंगे, तो हम लोग को पता है कि लंबाई, लंबाई में जो बढ़ा है वो आपको 8% बढ़ी है, ठीक है ना। चौड़ाई में जो बढ़ी है वो कितना बढ़ी है, चौड़ाई में बढ़ी है 5%। और हमें निकालना है एरिया, है ना, हमें निकालना एरिया पर। तो एरिया पर क्या प्रभाव पड़ेगा भाई, एरिया कितना परसेंट बढ़ेगा, तो कुछ नहीं करना, ये 8 प्लस में क्या करना है 5 प्लस में क्या करना है 8 गुने का 5 और डिवाइड कर देना है 100 से। ऐसा कर दो प्यारे मित्र, आपका राइट निकल के आएगा आंसर किसमें, परसेंट में। अब कुछ नहीं बताओ, 8 को 5 से जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 13, और 8 पचे 40, ये कितना हो गया 40, 8 को 5 से गुना करो 40, अब 20 दूना 40 और 20 पच्चीस सौ। क्लियर मेरे दोस्त, दो बटे पाँच, दो बटे पाँच का मतलब होता है कितना, 0.4। तो इन दोनों को जब जोड़ दीजिएगा तो आ जाएगा 13.4%। अब बताओ मेरे भाई, बताओ मेरे दोस्त, क्या ये चीजें अगर पेपर में इस बार आ जाएगी तो क्या आप बना नहीं पाओगे? और ऐसा क्वेश्चन सिर्फ सिर्फ सीजीएल में ही नहीं प्यारे मित्रों, अगर आप एक मैथ का अच्छा स्टूडेंट हो या फिर मैथ में आपको मन लगती है तो आप जरा सा प्रीवियस ईयर पेपर को इज्जत के साथ देखिएगा। ऐसे क्वेश्चन ना जाने कितने बार पूछे हुए हैं अन अन एग्जामों में। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस कॉन्सेप्ट को बढ़िया से समझे होंगे और अगर दोबारा इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिलता है तो आप इसे रहने नहीं देंगे, सीधे बर्बाद कर देंगे ईमान से। कैसे बर्बाद कर देंगे? ईमान से। नेक्स्ट, अब मैं सीधे चलूंगा अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कहती है, आइए इसको समझते हैं। बोल रहा है कि if the radius of a circle, यहां पर बात हो रही है रेडियस ऑफ अ सर्कल की, increased by 50% then what will be the percentage increase in the area of a circle. कहता है यदि एक वृत्त की त्रिज्या में 50% की वृद्धि की जाती है तो वृत्त के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। इसे भी आप दो प्रकार से बना सकते हैं, इसे भी आप दो प्रकार से बना सकते हैं। आइए मैं आपको समझाता हूं, है ना। अगर ये क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं तो आप कैसे बर्बाद करोगे वो मैं आपको बताता हूं। आइए बड़ा प्यार से समझते हैं।
पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूं प्यारे मित्र कि रेडियस बढ़ रही है। रेडियस कितना बढ़ रही है? तो आप बोलोगे सर 50% बढ़ रही है। अच्छा ये बताइए, बात कही जा रही है एरिया की, तो एरिया बराबर क्या होता है? तो सर्कल का जो सर्कल का जो एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, है ना, पाई आर स्क्वायर. तो ऐसे क्वेश्चन जब भी पूछे जाएंगे ना, ऐसे क्वेश्चन जब भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो कांस्टेंट वैल्यू का कोई इस्तेमाल नहीं होता है। और यहाँ पर जो कांस्टेंट वैल्यू है वो कौन है? पाई, यानी यहाँ पर पाई का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इस क्वेश्चन को बनाते समय सिर्फ और सिर्फ रेडियस का स्क्वायर करके अगर बना देंगे तो ही हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो कुछ नहीं करना है प्यारे मित्र। अच्छा रेडियस को स्क्वायर, रेडियस का ही क्या है? स्क्वायर है, तो इस स्क्वायर को हम लोग आर गुने में क्या लिख सकते हैं? आर, यानी आर आर कितने बार आ गया? दो बार आ गया। तो कुछ नहीं करना है, इसको बनाने के लिए कुछ नहीं करना है। एरिया पर इफेक्ट के लिए हम लोग कुछ नहीं करना है। एक तो हम लोग लिख देना है टू आर प्लस आर का square divide by hundred. Total जो एरिया पर इफेक्ट पड़ेगा वो इतने का पड़ेगा। अब बताओ टू हो गया, आर का मान कितना है? पचास परसेंट, तो यहां रख देना है पचास प्लस यहां पर कर देना है पचास गुने का क्या? पचास, और डिवाइड कर दो किससे? हंड्रेड से। बस ऐसा कर दो, आपका रिजल्ट किस में आ जाएगी? परसेंट में आ जाएगी। अब बताओ मेरे दोस्त, ये जीरो और ये जीरो और ये जीरो से कट गया, ये दोनों जीरो, इधर से हो गए कितना? सौ, और प्लस पांच गुने पांच कितना हो गया? पच्चीस। तो जो हमारा एरिया है वो कितना बढ़ जाएगा? एक सौ पच्चीस परसेंट। अगर किसी भी सर्कल के रेडियस में 50 परसेंट की अगर वृद्धि होगी तो उस सर्कल का जो एरिया है वो 125 परसेंट बढ़ जाएगी। एक तो तरीका ये है इसे बनाने का। अब मैं इससे भी अच्छा अच्छा तरीका आपको बताता हूं, आओ जरा सा सीखो। हम लोग को पता है कि अगर इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन को बर्बाद करने का दूसरा तरीका क्या होगा? तो दूसरा तरीका हमें ये पता है, हमें पता है कि रेडियस जो है वो कितनी बढ़ रही है? 50 परसेंट बढ़ रही है। 50 परसेंट क्या हो रही है? बढ़ रही है। अब हमें कुछ नहीं करना है। इस 50 परसेंट का मीनिंग कितना होता है? तो 50 परसेंट का मतलब होता है एक बटा दो, यानी कि शुरू में ये शुरू का रेडियस है, शुरू का रेडियस कितना है? दो। शुरू का जो रेडियस है वो मेरे दोस्त वो कितना है? दो। तो 50 परसेंट का मतलब होता है एक बटा दो। तो भाई रेडियस बढ़ने से पहले भी कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ उस सर्कल का रेडियस क्या होगा? रहा होगा। और अगर आज बढ़ेगा तो उसके बावजूद भी कुछ ना कुछ उस सर्कल का रेडियस जरूर होगा। तो बताइए इसका मतलब शुरू में रेडियस उसका कितनी थी? शुरू में रेडियस उसका थी, शुरू में रेडियस कितना था? शुरू में जो रेडियस था वो दो, और आज क्या हुई है? रेडियस में वृद्धि हुई है कितने की? एक की। तो आज का रेडियस कितना हो गया? तीन। तो ये हो गया शुरू वाला रेडियस, और आज वाला रेडियस का क्या हम लोग निकाल लिए, क्या इसका अनुपात। अब हमें पूछा गया है एरिया, तो एरिया बराबर क्या होता है, एरिया बराबर सीधे हम लोग काम करेंगे आर स्क्वायर से, है ना, क्योंकि हमें पता है कि जो सर्कल का एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. लेकिन पाई क्या है, तो पाई एक कांस्टेंट वैल्यू है। क्या है, कांस्टेंट वैल्यू है, यानी कि कांस्टेंट वैल्यू है, यानी एक नियत मान है। तो ऐसे क्वेश्चन में नियत वैल्यू का कोई इस्तेमाल नहीं करेंगे, यानी हम लोग एरिया के लिए, एरिया के लिए सिर्फ I R square का काम करेंगे। तो एरिया के लिए आर स्क्वायर, तो आर कितना है दो, तो दो का स्क्वायर कितने हो जाएंगे चार, यहाँ पर आर कितने है तीन, तो तीन का स्क्वायर कितने होंगे नौ। तो ये जो चार और नौ जो अनुपात आया वो किसका आ गया, एरिया का। अब बताओ शुरू में एरिया कितना है चार, आज एरिया कितना है पाँच नौ, तो एरिया कितनी बढ़ गई, तो आप बोलोगे सर पांच बढ़ गई। हम बोलेंगे सर कहाँ से बढ़ी, तो आप बोलोगे सर चार से बढ़ी। हम बोलेंगे परसेंट में कितना बढ़ी, तो आप बोलोगे सर इसके लिए तो सौ से गुना करना पड़ेगा, तो ये लो मैं सौ से गुना कर दिया। ऐसा करने से आपका आंसर एकदम आसानी से आ जाएगा। तो चार से इसको काटेंगे तो कितने बार में कट गए, पच्चीस बार में। अब पच्चीस को जब पाँच से गुना करोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि हमारा एरिया कितना परसेंट बढ़ गया। तो आपकी जो एरिया है ना प्यारे मित्र, वो 125 परसेंट क्या हो चुकी है, बढ़ चुकी है। इस प्रकार इसकी जो राइट आंसर होगी वो ऑप्शन नंबर बी हो गया। तो मैंने आपको एक नहीं दो दो तरीका इस क्वेश्चन को बनाने का क्या कर दिया, सिखा दिया। अब कोई विद्यार्थी ये कह रहे होंगे कि सर अगर पाई का इस्तेमाल कर लेते तो क्या हो जाता। मेरे भाई मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप पाई का इस्तेमाल भी करोगे ना तो भी आंसर यही आएगा। तो एक बताओ, एक मैं बोलता हूं कि अगर बिना कॉपी का बिना पेन का अगर क्वेश्चन बन सकता है तो भाई कॉपी और पेन लेने की क्या आवश्यकता है। तो मैं यही बताना चाहता हूं प्यारे मित्र कि बिना पाई से, बिना पाई का अगर करेक्ट आंसर निकल जाता है तो फिर पाई लेने की क्या आवश्यकता है। आप मेरे बात को समझ रहे होंगे ईमान से, ऐसे समझ रहे होंगे ईमान से। तो मेरे दोस्त मेरे भाई चलते हैं अगली क्वेश्चन पे, है ना। तो बस इसी तरीका से क्वेश्चन को मजा लेके पढ़िए, है ना। आइए क्वेश्चन नंबर 49, क्वेश्चन नंबर 49 में क्या बोल रहा है, क्या कह रहा है, आइए जरा सा समझते हैं। लिखा है कि if a side, if a side of a square, इस बार अ स्क्वायर के क्या बात कर रही है, साइड का। कहता है कि if a side of a square is increase by 20%, यानी कि स्क्वायर का जो साइड है वो क्या हो गया, 20% बढ़ गया है। तो हमें बताना है कि the area of it will increase, तो बताना है कि क्षेत्रफल कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा। आइए बड़ा प्यार से समझते हैं। यदि किसी वर्ग की भुजा, भुजा क्या हो गया, ये 20% बढ़ाई जाती है तो उसका क्षेत्रफल कितना परसेंट बढ़ जाएगा। इस प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चन आपके पेपर में दिखता हुआ नजर आएगा। अगर ये क्वेश्चन हमारे पेपर में आता है तो इसे कैसे बर्बाद करेंगे, आइए जरा सा समझते हैं।
प्यारे मित्र कुछ भी आपको नहीं करना है। पहली तो ये बताइए कि जो साइड है, है ना, ये हमारा क्या स्क्वायर है, ये क्या हमारा स्क्वायर, और मैं स्क्वायर के साइड को क्या मान लेता हूं ए। तो ये जो साइड है हमारा ए, ये कितनी बढ़ गई है, तो ये बढ़ गई है आपका बीस परसेंट, बीस परसेंट बढ़ गई है। अब आपको पता है कि जो एरिया होता है, एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर। तो साइड का स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, ए गुना ए। तो जहां पर रिपीट हो, देखो ये सेम चीज क्या हो रहा है, रिपीट, ये सेम चीज क्या हो रहा है, रिपीट। तो यहां पर इंक्रीमेंट कैसे निकालेंगे, तो कुछ नहीं करना है, यहां पर लिखना है टू गुना ए प्लस में ए का क्या स्क्वायर डिवाइड बाई हंड्रेड। जैसे अभी आपने देखा था कि रेडी एरिया निकालते समय, सर्कल का एरिया निकालते समय क्या हो रहा था, आर स्क्वायर. तो ये क्या हो रहा था, इसको हम लोग आर इंटू are लिखे थे। तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर ए गुना ए लिखाएगा। ऐसा करने से आपको निकल कर आ जाएगा क्या, ऐसा करने से निकल जाएगा एरिया में क्या इफेक्ट पड़ रहा है। अब बताओ ए का मान कितना है बीस, तो बीस गुना दो, तो बीस गुना दो करोगे तो चालीस परसेंट इधर से आ गया, प्लस है ना, चलो मैं लिख लिख के कर देता हूं, तो टू गुना ए का मान कितना हो गया बीस, प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा बीस का क्या स्क्वायर, और डिवाइड करोगे किससे, हंड्रेड से, है ना, और जो आएगा वो किस में आएगा मेरे दोस्त, परसेंट में। अब बताओ बीस गुना दो कितने होंगे, चालीस, और इधर से बीस का स्क्वायर चार सौ, चार सौ, बीस का स्क्वायर कितने होंगे प्यारे मित्र, तो आप बोलोगे सर चार सौ, और चार सौ को सौ से काटोगे कितना आ जाएगा चार, तो ये हो गए चार, तो बीस चालीस और प्लस में कितना चार, यानी जो क्षेत्रफल है वो कितनी बढ़ जाएगी, तो आप बोलोगे सर चौवालीस परसेंट बढ़ जाएगी। तो सारे प्यारे मित्र एक बार कमेंट करके बताइए कि क्या आप लोग को सारा चीज समझ में आ रहा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो चौवालीस परसेंट हो जाएगी, है ना। इस तरीका से हम इसका आंसर को दे सकते हैं। इसको आंसर देने का और भी कई एक तरीका है, जैसे आइए मैं अगला तरीका बताता हूं। आप बताओ कि भुजा क्या है, भुजा बीस परसेंट बढ़ रहा है, तो बीस परसेंट का मतलब क्या होगा, एक बटा पांच। इसका मतलब आप बताइए कि भुजा पांच बढ़ रही है, तो ये भाई बढ़ने से पहले भी तो कुछ ना कुछ तो भुजा रही होगी, तो जो शुरू में रही होगी उसे क्या बोलेंगे, इनिशियल। और अगर बढ़ी है तो बढ़ने के बाद आज भी कुछ ना कुछ भुजा तो होगी। तो भाई शुरू में कितनी थी, पांच, और आज क्या हुआ, भुजा एक बढ़ गया, तो आज की भुजा कितनी हो जाएगी, छह। तो ये हो गया हमारा भुजा का क्या अनुपात, भुजा का बोले तो साइड का अनुपात। अब हमें निकालना है क्या है, एरिया। तो एरिया होता है साइड का क्या, स्क्वायर। तो बेटा साइड शुरू का कितना है पांच, तो पांच का स्क्वायर कितने हो जाएंगे पच्चीस। आज का कितना है छह, तो छह का स्क्वायर कितने हो जाएंगे छत्तीस। तो आप ये बताइए ये जो पच्चीस और छत्तीस है वो किसका अनुपात है, एरिया का। तो एरिया पच्चीस से क्या हो गया है छत्तीस, तो आप क्या देख रहे हैं एरिया में बढ़ गया है कितने का, ग्यारह का। एरिया बढ़ गई है ग्यारह, कहाँ से, तो आप बोलिएगा सर पच्चीस से, तो एरिया बढ़ गई है ग्यारह पच्चीस से। जवाब देना है परसेंट में तो सौ से गुना कर दोगे। ऐसा करने से जो आएगा वो किस में आएगा, परसेंट में आएगा। अब इसको क्या कर देना है, काट देना है। काटिएगा तो आपका आंसर परसेंट में दिखना लगेगा। इस पच्चीस से हम इसको सौ को कितने बार में कटेंगे, चार से, चार गुना ग्यारह करोगे तो आपका आंसर कितने आ जाएंगे, चौवालीस परसेंट। तो मैं एक ही क्वेश्चन को दो तीन तरीका से आपको बना के बता रहा हूं।
जैसे समझ में आए आप उसे वैसे बना सकते हो। देखो यहाँ पर जब कभी भी, जब कभी भी डबल हो, जैसे ए स्क्वायर, ए स्क्वायर को हम लोग ए गुना तो ए लिख सकते हैं ना, तो जब कभी भी डबल हो ना तो उसको इस प्रकार से लिख के हम लोग बना सकते हैं, उसे हम लोग इस प्रकार से लिख कर क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। ठीक है प्यारे मित्र, चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूं। क्वेश्चन नंबर लेते हैं पचास। क्वेश्चन नंबर पचास क्या कह रही है, आइए जरा सा समझते हैं। लिखा है कि if the side of a cube, इस बार क्यूब की बात की जा रही है, यानी कि घन की बात की जा रही है, is increased by twenty percent. लीजिए क्यूब का जो साइड है वो बीस परसेंट क्या हो गया, बढ़ गया है। Then what will be the percentage increase in the volume. तो हमें बताना है कि क्यूब के वॉल्यूम में, क्यूब के आयतन में कितना प्रभाव पड़ेगा। यदि एक घन की भुजा में बीस परसेंट की क्या की जाती है, वृद्धि की जाती है, तो घन के आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगा। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन में से क्या है, एक है। आइए इसे बर्बाद कर देते हैं। ये जो क्वेश्चन है प्यारे मित्र, इसको कैसे बर्बाद करोगे अगर ये पेपर में आ गया तो? आइए ये चीज मैं आपको समझाता हूं। अगर ये क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं तो आप कैसे बर्बाद करोगे। सबसे पहले ये है हमारा क्या है, क्यूब है। ये हमारे घन की बात हो रही है, हमारे किसकी बात हो रही है, घन की। तो ये देखिए मैं आपको बना दिया घन, ये क्या है, क्यूब है। ये हमारा क्या है, क्यूब है। और क्यूब की जो साइड है उसको क्या मान लिया मैंने, ए मान लिया। और आप लोग को पता है ना क्यूब का सारा साइड क्या होता है, बराबर होता है, तो सारे साइड क्या होंगे, ए होंगे। अब क्यूब का जो साइड है उसमें वृद्धि हो गई है कितने की, उसमें वृद्धि हो गई कितने की, बीस परसेंट की। अब आपको बताना है कि क्यूब का आयतन क्या होता है, तो क्यूब का आयतन होता है ए क्यूब। क्या होता है, ए क्यूब। अब बताओ बीस परसेंट बढ़ा है, बीस परसेंट का मीनिंग क्या होता है? तो आप बोलोगे कि सर अगर मैं बीस परसेंट की बात करूं तो बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा पांच। एक बटा क्या होता है मेरे दोस्त, पांच होता है। तो अगर मैं बात करूं सर तो भाई बीस परसेंट बढ़ा है, तो बीस परसेंट बढ़ने से पहले भी कुछ ना कुछ तो उसका साइड रहा होगा, और अगर बढ़ गया तो बढ़ने के बाद भी कुछ ना कुछ साइड रहा होगा। तो बताओ शुरू में साइड कितनी है उसकी, पांच है, और आज साइड क्या हो गई, एक बढ़ गई है, तो आज एक बढ़ गई तो एक को जोड़ दीजिए, तो आज की साइड कितनी हो जाएगी, छह हो जाएगी। ये जो अनुपात निकला वो किसकी निकली, साइड का। हमें निकालना है आयतन, तो आयतन के लिए क्या करना पड़ेगा, साइड का क्यूब करना पड़ेगा। तो साइड का क्यूब कीजिए, तो पांच का क्यूब करोगे तो पांच का क्यूब करोगे तो कितना हो जाएगा, 125, और छह का एक क्यूब कीजिएगा तो आ जाएगा 216। तो ये निकल गया आयतन का अनुपात। तो शुरू में आयतन कितनी थी, 125 थी, और आज आयतन कितना हो गया, 216। तो आयतन में कितना बढ़ा, तो भाई आयतन में बढ़ गया कितना, घटा दो, 216 में से 25 को घटाओ तो 75 दस पचासी छह इक्यानवे, यानी आयतन में कितना बढ़ गया, इक्यानवे। कहां से बढ़ गया, तो आप बोलिएगा सर 125 से बढ़ गया। जवाब परसेंट में देना है तो 100 से गुना कीजिए, ऐसा करने से आपका जवाब परसेंट में आ जाएगा।
अब कुछ नहीं करना है, अगर कटती है तो काट देना, नहीं तो छोड़ देना है। 25 से काटेंगे पांच बार में, 25 से काटेंगे चार बार में। अब देखो गुना कर दो, चार बटे पांच, इसको जब सोल्व करोगे तो 91 इंटू चार को पांच से डिवाइड करोगे तो 0.8 आएगा। अब 8 से गुना कर दो, 1 को 8 से गुना करेंगे 8 और नौ अठी बहत्तर, सात नौ अठी बहत्तर और इधर हो गया पॉइंट, यानी 72.8% आ जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर जो है वो हमारा सी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है, बिल्कुल क्या है, राइट आंसर है। समझ पाए मेरे दोस्तों? तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप दे सकते हैं। तो बस यही काम करना है। इतने बेहतरीन तरीके से मैं आपको बता रहा हूं एक्सप्लेन करके कि अगर मेरी क्लास को अगर आप शुरू से अंत तक देख लेंगे तो अब मैं सच में बोल रहा हूं आप मैथ को रियल में बर्बाद करोगे, एकदम बोल बोल के बर्बाद करोगे मेरे जैसा, है ना। तो मैं एकदम आराम से इज्जत के साथ पढ़ाता हूं और आपको भी इज्जत और साथ के साथ क्या करना चाहिए, पढ़नी चाहिए और मैथ को मेरे जैसा बर्बाद करनी चाहिए। आइए अब मैं ना लेट करूंगा, वेट करूंगा, सीधे चलूंगा अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन इक्यावन जो है वो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। लिखा है कि if the base, base of base किसका, रेक्टेंगल का, क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, कितना परसेंट, दस परसेंट। यानी जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल की जो बेस है उसको दस परसेंट क्या कर दिया जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है, है ना। And height is decrease by twenty percent, और जो हाइट है वो बीस परसेंट क्या की जा रही है, कमा दी जा रही है। Then what will be the percentage change in the area of triangle. तो बताइए कि त्रिभुज के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत का बदलाव आएगा। तो आइए इसको कैसे बर्बाद करेंगे, है ना। यदि एक त्रिभुज के आधार, आधार क्या हो रहा है, दस परसेंट की वृद्धि हो रही है, है ना, तथा ऊंचाई में क्या हो रही है, बीस परसेंट की कमी की जाती है, तो त्रिभुज के क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत का परिवर्तन होगा। अब आइए इसको कैसे बर्बाद करेंगे। अगर ये हमारे पेपर में क्वेश्चन आ जाती है तो प्यारे मित्र इसे कैसे बर्बाद करेंगे, आइए जरा सा समझते हैं। यहां पर बात की जा रही है ट्रायंगल की, यहां पर बात की जा रही है ट्रायंगल की। तो ये देखिए ट्रायंगल हुआ और ये जो ट्रायंगल की वो क्या हो गई, ये जो हो गई वो ट्रायंगल की हाइट हो गई और ये ट्रायंगल का क्या हो गया, बेस। ये मान लेते हैं ये ए और ये बी और ये सी क्या है, एक ट्रायंगल है। तो ट्रायंगल की जो बेस है, ट्रायंगल की जो बेस है, इस बेस में क्या हुआ है, तो इस बेस में क्या हुआ है, दस परसेंट की वृद्धि हुई है। और जो हाइट है इसमें क्या हुआ है, बीस परसेंट की कमी हुआ है। तो कुछ नहीं करना है, हमें बताना है इसकी क्या क्षेत्रफल। तो आप बताओ ट्रायंगल की जो एरिया होता है वो क्या होता है, तो होता है हाफ।
into base into height. तो मेरे दोस्तों अब बताओ कि ट्रायंगल की जो एरिया है, ट्रायंगल की जो एरिया है, है ना, ये ट्रायंगल की क्या है, एरिया, और एरिया जो है वो बेस और हाइट के गुणनफल पे क्या कर रहा है, गुणनफल पे डिपेंड करता है। तो जब भी कभी चीज को, ये हमारा क्या है, रिजल्ट है, और ये रिजल्ट बेस और हाइट के किस पे गुना, गुणनफल पे डिपेंड करता है। इसका मतलब रिजल्ट जो आ रही है वो गुना करने से आ रहा है। तो जब कभी भी गुना करने से आता है तो हम क्या लगाते हैं, Successive Percent का इस्तेमाल करते हैं। तो यहां पर हम लोग Successive Percent का इस्तेमाल कर देंगे। ठीक है मेरे दोस्त, तो क्या करेंगे, तो भाई एरिया में इंक्रीमेंट निकालना है, ट्रायंगल के एरिया में क्या बदलाव होगा, तो ये बदलाव निकालने के लिए हम लोग क्या करना है, कुछ नहीं करना है, यहां पर लिखना है बेस प्लस में क्या लिखना है, बेस, बेस क्या है, बेस में वृद्धि हो रहा है तो ये हो गया बी, है ना, बेस में क्या हो रहा है, तो एक बार चलो लिख लिख के बताता हूँ। ये हमारा बी है, ये बेस हो गया, ये हाइट हो गया, तो हाइट में कमी हो रहा है तो माइनस लगा देंगे, ठीक है, हाइट में कमी हो रहा है तो क्या लगा देंगे, माइनस। और यहाँ पर बेस है और ये हाइट है, और ये बेस क्या है, प्लस में, हाइट क्या है, माइनस में, तो प्लस को माइनस से गुना करो तो क्या आएगा, माइनस। बस ये काम करना है और यहाँ पर क्या लगा देनी है, परसेंटेज। तो इससे ये पता चल जाएगा कि एरिया में क्या बदलाव हो रही है। अब बी की जगह बेस पुट कर दो, बेस में क्या हुआ, बीस परसेंट, तो बी का वैल्यू बीस परसेंट है ना, एच का मान कितना, सॉरी बी का वैल्यू दस परसेंट, बी का वैल्यू दस परसेंट, एच का मान बीस परसेंट है ना, माइनस माइनस, तो यहाँ पर हो जाएगा दस, यहाँ पर हो जाएगा दस और गुने बीस और डिवाइड बाई कितना, हंड्रेड। बस इसको सोल्व कर दो, तो यहाँ पर कितने हो जाएंगे भाई, ये माइनस, ये ये हो जाएगा बीस माइनस दस और माइनस का है ना, बताओ मेरे दोस्त, ये दस यहाँ पर बीस और गुना दस, इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, दो, तो यहाँ पर हो जाएंगे दो। अब देखो ये टोटल कितने हो गए, माइनस का बाईस, माइनस का बाईस में से दस चल गया तो कितना हो गया, माइनस का बारह। तो माइनस का ये माइनस क्या बता रहा है, माइनस बता रहा है कमी को, यानी उसकी एरिया में क्या होगी, कमी होगी। और बारह बता रहा है कितने परसेंट की होगी, तो बारह परसेंट की होगी। तो कमी तो होगी लेकिन कितने की होगी, बारह परसेंट की। तो उसकी एरिया में जो बदलाव होगी वो कितने की होगी, बारह परसेंट की होगी। आइए इसको दूसरे तरीका से समझते हैं। ये तरीका तो मैं आपको बता दिया कि इस तरीका से कर लेना। अब दूसरे तरीका से इसको कैसे समझेंगे, आइए दूसरे तरीका अगर लगाना चाहोगे मेरे मित्र तो आप ये बताओ कैसे लगाओगे, है ना। ये जो वैल्यू है इस वैल्यू का मैंने कोई इस्तेमाल नहीं किया, क्यों? क्योंकि ये वैल्यू क्या है, कांस्टेंट है। ये वैल्यू चाहे ट्रायंगल इतना बड़ा हो चाहे ट्रायंगल इतना बड़ा हो, जब कभी भी आप एरिया निकालिएगा तो वन बाई टू से ही गुना कीजिएगा, तो वो जो वैल्यू हो, जैसे पाई एरिया के है ना, जैसे सर्कल के कंडीशन में पाई, पाई क्या है, कांस्टेंट, तो ट्रायंगल के केस में क्या वन बाई टू, ये क्या है, कांस्टेंट, तो वन बाई टू का कोई इस्तेमाल नहीं करते और हमारा आंसर आता। अब मैं आपको दूसरा तरीका सिखाता हूं। अब बताओ बेस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो मैं यही बार बार बोला हूं कि कोई भी चीज जब बढ़ती है तो बढ़ने से पहले भी कुछ ना कुछ होती है, पहले बढ़ने से पहले भी कुछ ना कुछ होती है। तो यहां लिख देंगे हम लोग इनिशियल, क्या लिख देंगे, इनिशियल।
और जब बढ़ जाती है तो बढ़ने के बाद भी कुछ ना कुछ होती है, तो आज भी कुछ ना कुछ उसकी वैल्यू होगी। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेस का। तो बेस 10 परसेंट बढ़ा है, 10 परसेंट का मतलब क्या होता है? एक बटा दस। दस परसेंट का मतलब, अगर मैं इस 10 परसेंट का मीनिंग जानना चाहूं तो 10 परसेंट का मतलब होता है क्या? 10 परसेंट का मतलब होता है एक बटा दस। यानी बेस अगर शुरू में 10 था तो आज क्या हुआ? आज बेस कितना बढ़ गया है? एक। तो आज की बेस कितनी हो गई? ग्यारह। और हाइट की अगर बात करें तो हाइट क्या हुआ? 20 परसेंट की कमी। तो 20 परसेंट की कमी हुआ तो 20 परसेंट का मतलब क्या होता है? एक बटा पांच। यानी कि शुरू में अगर हाइट कितनी थी? पांच, तो आज क्या हुआ है? एक की कमी, तो आज कितनी हाइट हो जाएगी? चार। बस कुछ नहीं करना है प्यारे मित्र। अब देखो हमें क्या निकालनी है, हमें निकालना है ट्रायंगल की एरिया। अब एरिया क्या होता है? तो एरिया का फॉर्मूला होता है, एरिया का फॉर्मूला होता है one by two base into height. तो यहाँ पर वन बाई टू का कोई इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि ये जो वैल्यू है वो क्या है? कांस्टेंट है। तो सीधे हम लोग बेस और हाइट को गुना कर देंगे। तो बेस है दस और हाइट है पांच, तो एरिया कितना हो गया? पचास। यहाँ पर कितने हो जाएंगे? चौवालीस। तो आप क्या देख पा रहे हो, आप क्या देख पा रहे हो मेरे मित्र, आप क्या देख पा रहे हो कि भाई एरिया में कितने की कमी हो गई? छह की। कहां से कमी हो रही है? पचास से। जवाब देना है परसेंट में तो सौ से गुना कर दो। अब आप ऐसा कर दो तो पचास से कितने बार में कट गया? दो बार में। और छह को दो से गुना करोगे कितना आ जाएगा? बारह परसेंट। तो इस प्रकार से भी आप आंसर दे सकते हो। तो जैसे आप लोग को आसान लगे उस तरीका से आंसर दे देना है, है ना। जैसे आपको आसान लगे उस तरीका से आंसर दे देना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या है? Option number D will be the right answer. क्या आप लोग सारे लोग समझ गए हैं? अगर समझ गए हैं तो एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करके बताइए कि yes sir it is clear, yes sir it is clear. जल्दी से बताओ प्यारे मित्र। तो ये इक्यावन नंबर था, आइए बावन नंबर पे। बावन नंबर में क्या बोल रहा है कि यदि बेलन की त्रिज्या, देखिए इस बार बेलन से है, इस बार जो क्वेश्चन है वो किससे है? बेलन से। यानी एक बात आप समझ पा रहे होंगे कि ऐसा क्वेश्चन सबों में बनता है, रेक्टेंगल में भी बन सकता है, है ना, आपके कोन कोन में भी बनाया जा सकता है, बहुत जगह बनाए जा सकते हैं मेरे दोस्त। यानी ऐसा क्वेश्चन मेंसुरेशन के हर एक जगह देखने को मिल सकते हैं। तो बेलन की त्रिज्या क्या हो रही है? बीस परसेंट क्या हो रही है? कम की जा रही है। तो उसकी ऊंचाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी चाहिए ताकि बेलन का आयतन क्या रहे? यहां आयतन क्या बोला है? समान रहे। आइए इसको कैसे बर्बाद करेंगे, आओ आपको मैं बताता हूं। अगर ये वाली क्वेश्चन, अगर ये वाली क्वेश्चन आपके पेपर में आए तो आप इसे इस प्रकार से बर्बाद करना। कैसे करना? ऐसे। देखिए हमें क्या बोली जा रही है, हमारी जो बेलन है, सबसे पहली बात बताओ क्या है हमारे क्वेश्चन में, तो हमारे क्वेश्चन में बेलन की बात की जा रही है। तो ये देखिए क्या हमारा बेलन, और ये रहा सेंटर, ये क्या आ रहा है भाई? रेडियस। तो रेडियस में क्या हुआ है, तो बेलन की जो रेडियस है वो 20 परसेंट क्या की जा रही है, 20 परसेंट घटा दी जा रही है। तो भाई हमसे पूछा है कि अगर रेडियस, रेडियस जो है वो 20 परसेंट अगर घटा दिया जाए और क्या बोला, आयतन समान रहे, यानी वॉल्यूम को क्या रखना है, वॉल्यूम को क्या रखना है, सेम, वॉल्यूम को क्या रखना है, सेम। तो बताइए उसकी ऊंचाई, ऊंचाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी ऊंचाई में क्या होगा, कमी होगा कि वृद्धि होगी? अगर कमी होगी तो कितने परसेंट की होगी, और अगर वृद्धि होगी तो कितने परसेंट की होगी, ये हमें बताना है। तो आइए जरा से इसको बर्बाद कर देते हैं, आइए इसको बर्बाद करते हैं मेरे दोस्त। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये रहा इनिशियल, कोई भी चीज अगर बढ़ती है या घटती है तो कहां से घटती है बढ़ती है, शुरू से। और अगर बढ़ चढ़ के अगर आज भी देखा जाए तो आज भी उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी। तो अब बताओ रेडियस कितना बढ़ रही है, बीस परसेंट, बीस परसेंट घट रही है तो बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा पांच, यानी शुरू में रेडियस कितनी थी, शुरू में रेडियस पांच थी, तो आज रेडियस क्या हो जाएगी, एक घट जाएगी। तो अगर एक घट जाएगी तो आज की रेडियस कितनी हो जाएगी, चार। तो ये रहा रेडियस का क्या अनुपात। अब हमें बताना है रेडियस का अनुपात है, आयतन क्या है मेरे दोस्त, समान। तो अब ये बताओ कि जो बेलन है, बेलन का आयतन क्या होता है, तो बेलन का आयतन बराबर होता है पाई आर स्क्वायर एच। अब पाई आर स्क्वायर एच का है ना, पाई आर स्क्वायर एच होता है बेलन का क्या आयतन। तो यहां पर जो है ना मेरे दोस्त, बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। अब ये देखिए तो जो ये पाई है वो एक क्या है, कांस्टेंट है, पाई है जो क्या है, कांस्टेंट है। और अगर आयतन को सेम रखोगे, अगर इसको क्या रखोगे, सेम रखोगे, तो भाई ये रेडियस और ये हाइट, इन दोनों का बीच का जो रिलेशन होता है एक दूसरे का उल्टा होता है। तो यहां पर जो हाइट होगा ना वो क्या होगी, वन बटे है ना, यहां पर जो हाइट होगी वो क्या होगी, उल्टा होगी। किसके उल्टा होगी, तो रेडियस के स्क्वायर का उल्टा होगी। तो हाइट जो होगी वो रेडियस के स्क्वायर के उल्टा होगी, है ना मेरे दोस्त। तो हाइट निकालोगे तो रेडियस का स्क्वायर, रेडियस का स्क्वायर का ये क्या होगी, पच्चीस, और ये क्या हो जाएगी, सोलह। तो इससे क्या होगी, वो उल्टा होगी, यानी ये हमारा सोलह होगी और ये हमारा पच्चीस होगा। ये जो सोलह और पच्चीस निकलेगा क्या आ गई, वो हाइट का अनुपात निकल के आ गया। किसका निकल के आ गया, हाइट का अनुपात। क्यों? क्योंकि जो हाइट और ये जो रेडियस है ये दोनों एक दूसरे का क्या होंगे, उल्टा होंगे। तो उल्टा कैसे होंगे, तो जो हमारा हाइट है वो रेडियस के स्क्वायर से उल्टा होंगे। तो पहले रेडियस का क्या कर दिए, स्क्वायर कर दिए, उसके बाद इसको क्या कर दिए, उल्टा कर दिए। ठीक है ना मेरे दोस्त। अब हमें पता चल गया कि रेडियस, हमें पता चल गया कि रेडियस कितना है पांच और हाइट कितनी है सोलह। तो बेटा आयतन कितना होगा, तो आयतन होगा अस्सी। क्लियर है? यहां पर बताओ, एक मिनट मिस्टेक हो गया मेरे दोस्त, mistake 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 mistake, आहा हल्का सा मिस्टेक हो गया है, कोई बात नहीं। यहां देखो ईमान से हल्का सा मिस्टेक हो गया है।
आओ इसको शुरू से पूरा लिख देते हैं, चलो इसको शुरू से लिख देते हैं। अब देखो इसको कैसे करना है। तो हमें पता था कि भाई रेडियस शुरू में कितनी थी, पांच थी, और आज एक घट गई तो आज की रेडियस कितनी हो गई है, चार। क्लियर है, रेडियस कितनी हो गई, चार। अब हमें कुछ नहीं करना, ये हमारा रेडियस है। अब हम पहले क्या निकालेंगे, रेडियस का स्क्वायर, क्योंकि हमारे फॉर्मूला में क्या होता है, रेडियस का स्क्वायर होता है। तो रेडियस का स्क्वायर कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे पच्चीस और ये हो जाएंगे सोलह। तो ये हो गया रेडियस का क्या, स्क्वायर। और हम लोग को पता है कि हाइट और रेडियस का स्क्वायर ये दोनों एक दूसरे का क्या होता है, उल्टा। तो बेटा इसको उलट दो, तो ये कितने हो जाएंगे, सोलह, और ये हो जाएंगे पच्चीस। अब ये जो अनुपात आया वो किसका आ गया, हाइट का। अब हमें निकालना क्या है, आयतन। तो आयतन में किसका फॉर्मूला यूज होगा, आयतन में आर स्क्वायर एच का यूज होगा, आर स्क्वायर एच का। तो यहां पर बताओ आर स्क्वायर, आर स्क्वायर का मान कितना है, पच्चीस, और यहां पर एच का मान कितना है, सोलह। तो पच्चीस गुना सोलह कर दो तो देखो चार सौ आ गया। यहां पर बताओ ये कितना है, सोलह, और ये कितना है, पच्चीस। देखो गुना करो कितना गया, चार सौ। तो ऐसा करने से ये पता चल गया कि दोनों जगह आयतन क्या है, सेम। देखो शुरू में आयतन कितना है, चार सौ, आज का आयतन कितना है, चार सौ। तो ऐसा होने के लिए तो हाइट में क्या है, देखो तो शुरू में हाइट कितना था, सोलह, और आज हाइट कितना है, पच्चीस। तो हाइट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। हाइट क्या हो रहा है मेरे दोस्त, बढ़ रहा है। मैं पूछूं कितना बढ़ रहा है, तो आप बोलोगे सर सोलह से पच्चीस हो गया, ये हाइट कितनी बढ़ रही है, नौ बढ़ रही है। कहां से बढ़ रही है, तो मैं पूछूंगा तो आप बोलोगे सर सोलह से। हम पूछे कितना परसेंट बढ़ रही है, तो आप बोलोगे सर सौ से गुना कर दो। ऐसा करने से जो जवाब आएगा वो किसमें आ जाएगा, परसेंट में। अब बताओ चार से काटोगे ये चार बार में, इसको चार से काटोगे पच्चीस बार में, तो ऊपर में पच्चीस गुना नौ कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस को चार से डिवाइड कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा five fifty six point two five. तो इस प्रकार जो आयतन है मेरे दोस्त वो छप्पन दशमलव टू पांच प्रतिशत बढ़ जाएगा। तो इस बात को क्या रखना है, याद रखना मेरे प्यारे मित्र। मैं आपको प्रूफ करके दिखा दिया कि देख लो कि आयतन दोनों जगह समान है कि नहीं। हालांकि एग्जाम में इसको निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है। तुमसे पूछा गया है ऊंचाई में क्या करना पड़ेगा, तो ऊंचाई क्या करना पड़ेगा, तो पहले तो रेडियस का स्क्वायर निकाल लो। ये देखो रेडियस का स्क्वायर निकाल लिए, और रेडियस के स्क्वायर का उल्टा होगा कौन, हाइट। तो देखो रेडियस का स्क्वायर निकाल लिए और इसका उल्टा कर दिए तो क्या निकल गया, हाइट का अनुपात। यानी हाइट कितनी है, सोलह, और हो गई कितनी है, पच्चीस। तो भाई हाइट कितनी बढ़ गई, नौ बढ़ गई। कहां से बढ़ गई, सोलह से। तो परसेंट में कितना बढ़ गई, तो सौ से गुना कर दो। इस प्रकार से आप इस चीज का आंसर निकाल पाएंगे। तो मैं बेहतरीन ढंग से आपको समझाने की क्या कर रहा हूं, कोशिश कर रहा हूं। यानी पूरा क्या कर देना है, बर्बाद कर देना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिरपन देखते हैं क्या है। आइए क्वेश्चन नंबर तिरपन को जरा सा पढ़ लेते हैं। लिखा क्या गया, आइए देखते हैं मेरे दोस्तों। लिखा गया कि if the height of a cylinder increase by 15 percent, low height कितनी बढ़ा दी गई, 15 percent, and the radius of its base is decrease by 10 percent, और जो रेडियस है वो क्या कर दिया गया, घटा दिया गया। Then the percentage change in its curve surface area, यानी इस बार हमें बात किसकी कर रही है, कर्व सरफेस एरिया की, आयतन की बात नहीं कर रही है। तो जरा सा चीजों को आराम से इज्जत के साथ क्या करनी है, पढ़नी है। तो इस बार फिर से क्वेश्चन हमारा बेलन का ही है, इस बार फिर से क्वेश्चन जो है वो हमारा क्या है, बेलन का ही। तो ये सबसे पहले बेलन बना दिए, ये क्या होती है, इसकी हाइट होती है, और ये क्या होती है, रेडियस। ये क्या होती है मेरे दोस्त, रेडियस। तो ये जो रेडियस है ये रेडियस दिया हुआ है, और ये हमारा क्या है, ये हाइट। आइए जरा से इसको बर्बाद कर देते हैं। इसे कैसे बर्बाद करोगे, ऐसे। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे, जरा सा समझिए। आपको बताना है बेलन, बेलन की जो ऊंचाई है, हाइट बढ़ रहा है पंद्रह परसेंट। तो मैं कितने बार आप लोगों को बोल रखा हूं कि कोई भी चीज तुम बढ़ाओ या घटाओ, बढ़ाने या घटाने से पहले भी कुछ ना कुछ होती है, और अगर बढ़ा या घटा दोगे तो आज भी कुछ ना कुछ उसकी वैल्यू रहेगी। तो बताओ अगर हाइट की बात करूं तो हाइट में पंद्रह परसेंट क्या हो रहा है, वृद्धि। पंद्रह परसेंट का मतलब होता है तीन बटा बीस, यानी हाइट पहले कितनी थी, तो हाइट पहले थी बीस, ठीक है प्यारे मित्र, और आज तीन की क्या हो गई है, वृद्धि, तो आज हाइट कितनी हो जाएगी, तो आज हाइट हो जाएगी तेईस। अगर मैं बात करूं रेडियस की, अगर मैं बात करूं रेडियस की, तो रेडियस में, रेडियस में क्या हुआ, दस परसेंट घटाया गया, तो दस परसेंट का मतलब क्या होगा, इस दस परसेंट का मतलब होता है एक बटा दस, यानी शुरू में रेडियस कितनी थी, नौ थी, शुरू में रेडियस नौ थी, है ना मेरे दोस्त, शुरू में रेडियस कितनी थी, दस, मिस्टेक, शुरू में रेडियस कितनी थी, दस, आज एक की कमी कर दिया गया तो आज की रेडियस कितनी हो गई, नौ हो गई। अब हमें बात करना है किसकी, हमें बात करना है क्या, तो बेलन का क्या, बेलन का पृष्ठ क्षेत्रफल यानी कि कर्व सरफेस एरिया। तो बेलन का जो पृष्ठ क्षेत्रफल होता है, बेलन का जो ये जो सिलेंडर है, इस सिलेंडर का जो कर्व सरफेस एरिया होता है, कर्व सरफेस एरिया, इसको हम लोग बोलते हैं वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, ये होता है टू पाई आर एच। तो अब बताओ टू पाई, ये जो टू पाई है मेरे दोस्त, ये क्या है, कॉमन है। टू पाई जो है वो क्या है, कांस्टेंट है। ये टू पाई क्या है, कांस्टेंट है, है ना। टू पाई को लेकर भी बनाओगे तो भी आंसर वही आएगा, और अगर टू पाई का इस्तेमाल नहीं भी करे तो भी आंसर वही आएगा। तो बताओ बिना लिए जब आंसर आ सकता है तो लेने का क्या फायदा। कंपटीशन का स्टूडेंट हो तुम ना, तो भाई पेन उठाने का क्या फायदा जब पेन बिना उठाए बन जाता है। तो, तो यहाँ पर टू पाई का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ आर और एच का इस्तेमाल करेंगे। तो आर हमारा क्या है दस, एच हमारा बीस, तो आर एच निकाल लो। आर एच निकालोगे तो ये कितना हो जाएगा दो सौ, और ये कितना हो जाएगा? 207। तो अब बताओ ये जो 200 और 207 निकला वो क्या निकल के आ गया? Curve surface area. तो कर्व सरफेस एरिया शुरू में कितना था? 200, आज कितनी है? 207। कर्व सरफेस एरिया कितना बढ़ गया? 7 बढ़ गया। कहां से? तो 200 से। तो अगर मैं पूछूं कितना परसेंट बढ़ गया तो आप 100 से क्या कर दोगे? गुना। तो ये निकल जाएगा कि कर्व सरफेस एरिया में कितने की वृद्धि हो गई। अब ये दो को काट दो, ये दो जीरो से दो जीरो कटा, यहाँ पर कितना बचा? दो। तो सात को दो से डिवाइड करो कितना आएगा? तीन दशमलव पांच प्रतिशत। यानी कर्व सरफेस एरिया जो है वो तीन दशमलव पांच प्रतिशत बढ़ गई है। कहां पर दिख रहा है? वृद्धि दिख रहा है कितने का? तीन दशमलव पांच प्रतिशत का। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है। तो जितने भी कोई भी फॉर्मूला हो, कोई भी सूत्र हो, अगर उसमें कांस्टेंट वैल्यू यूज होता है तो आपको नहीं लिखना है। जैसे अगर मैं स्फेयर की बात करूं, अगर मैं स्फेयर की बात करूं तो अगर स्फेयर यानी कि गोला, अगर गोले के आयतन की बात करें, गोले का आयतन क्या होता है? Four by three pi R क्या होता है? क्यू। तो भाई अगर आयतन पे चेंज निकालना है तो भाई फोर बाई थ्री पाई को नहीं लेना है, सिर्फ और सिर्फ हमें आर क्यू से काम चला लेना है। समझ पाए मेरे दोस्तों? यानी कोई भी कांस्टेंट वैल्यू अगर फॉर्मूले में है तो उसका कोई इस्तेमाल नहीं करना। इस्तेमाल करोगे तो भी आंसर वही आएगा और इस्तेमाल नहीं भी करोगे तो भी आंसर वही आएगा। तो भाई इस्तेमाल करने से क्या फायदा? जैसे अगर मैं टू पाई आर एच है तो अगर टू पाई का इस्तेमाल कर लेते तो भी आंसर वही आता, और अगर टू पाई का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो भी आंसर वही आएगा। यानी सिर्फ हमें आर और एच से काम चला लेना है। किससे करवा लेना काम? आर और एच से। तो इस प्रकार से जब बनाइएगा तो आपकी जो रिजल्ट है वो बहुत ही बेहतरीन होगा, लाजवाब होगा। समझे मेरे प्यारे बच्चे, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले दुलरुआ स्टूडेंट। आओ क्वेश्चन नंबर चौवन। क्वेश्चन नंबर चौवन क्या बोल रहा है? यदि किसी किताब का मूल्य, यदि किसी किताब का मूल्य पहले 25% क्या किया जाता है? घटाया जाता है, और फिर 20% क्या किया जा रहा है? बढ़ाया जाता है, तो किताब की कीमत में वास्तविक परिवर्तन क्या होगा? देखो तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर कैसे निकालोगे, आओ मैं आपको बताता हूं।
आओ देखते हैं प्यारे मित्र, इस क्वेश्चन का राइट आंसर कैसे निकलेगा। देखिए आपको क्या कर रहे हो, आप किसी किताब का मूल्य, मूल्य को पहले पहले क्या किया, पहले तुम बढ़ा दिया, फिर क्या कर दिया, पहले तुम घटा दिया और फिर बढ़ा दिया, है ना। पहले क्या किया, पहले घटाया बाद में बढ़ाया। तो मैंने बताया था ना कि जब किसी भी वैल्यू को पहले बढ़ाया, पहले घटाया जाए बाद में बढ़ाया जाए, या पहले बढ़ाया जाए फिर से बढ़ाया जाए, या पहले घटाया जाए बाद में भी घटाया जाए, या पहले बढ़ाया जाए बाद में घटाया जाए, इस प्रकार की अगर चीजें कहीं मिलती है तो उसे कहाँ रखते हैं हम लोग, Successive Percent में। तो ये इसको कैसे बर्बाद करोगे, कौन सा तरीका से बर्बाद करोगे, तो आप बोलोगे सर आपने सिखाया था कि अगर कोई भी वैल्यू में, अगर कोई भी वैल्यू में अगर पहले, पहले क्या किया जाए, घटाया जाए, फिर बाद में क्या किया जाए, बढ़ाया जाए, तो इस प्रकार की जो घटना होती है इसे हम लोग सक्सेसिव वाली तरीका से बर्बाद कर देते हैं। तो कुछ नहीं करना है, तो परसेंटेज चेंज निकालना, तो क्या निकालेंगे भाई, तो पहले 25% क्या किया, घटाया गया, बाद में क्या किया, बढ़ाया गया। तो पहले 25% क्या किया, घटाया, बाद में 20% क्या किया, बढ़ाया, है ना। तो भाई अब क्या करना है, तो 25 और इधर क्या करना है, गुने का 20, यह है माइनस में, यह है प्लस में, दोनों को गुना करेंगे तो क्या आएगा, माइनस आएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर माइनस लिख दिया। अब ये जो भी चीजें आएंगे वो किस में आएंगे, परसेंट में आएंगे। जो भी चीजें आएंगे वो किस में आएंगे, परसेंट में आएंगे। अब इसे कैसे बर्बाद करते हैं आइए देखते हैं। इन दोनों को घटाओगे तो माइनस का क्या आ जाएगा, 5, और भाई ये दोनों देखो तो 25 गुना 20 करोगे तो 500, 500 को 100 से काटोगे तो क्या आएगा, 5। तो यहाँ पर क्या है, ये माइनस, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस का 5। तो माइनस का 5 इधर से और माइनस का 5 इधर से, तो ये हो जाएगा माइनस का 10%। अब ये माइनस साइन इंडिकेट करता है क्या, कि कमी हुआ, कितने की कमी हुआ, तो 10% की। यानी ऐसे कंडीशन में उस किताब की जो कीमत है उसमें क्या होगी, कमी होगी। कितने की होगी, तो 10% की होगी। मुझे उम्मीद है कि आप इस चीज को समझे होंगे। अब मैं इस क्वेश्चन को दूसरे तरीका से कैसे बनाऊंगा, आओ सिखाते हैं, आओ सिखाते हैं। अब तुम बताओ, किताब का मूल्य पहले तुम क्या किया, किताब का मूल्य पहले तुम क्या कर दिए, 25% घटा दिए। तो घटाने से पहले भी तो किताब का मूल्य कुछ ना कुछ तो रहा होगा। तो भाई कुछ नहीं करना है, यानी कुछ ना कुछ तो रहा होगा। तो ये रहा इनिशियल, ठीक है, और ये रहा हमारा आज का। अब बताओ मेरे दोस्त, तो पहले 25% घटाओगे तो 25% का जो वैल्यू होता है वो कितना होता है, तो आप बोलोगे सर 1/4 होता है। यानी कि पहले अगर कीमत 4 थी तो आज एक कीमत घट गई है, तो आज की कीमत कितनी हो गई है, 3 हो गई है। फिर आपने क्या किया, फिर आपने 20% बढ़ा दिया। 20% का मतलब क्या है, 1/5, यानी कि पहले कीमत अगर 5 थी तो आज कीमत कितनी हो जाएगी, 6। अब कुछ नहीं करना है, अब कुछ नहीं करना है, इन दोनों को गुना कर दो तो 4 पचे कितना हो जाएगा, 20। यहां पर इन दोनों को गुना करो तो 6 तिया 18।
इससे यह पता चल गया कि किताब की जो शुरू का कीमत है वो कितना था, बीस, और किताब की जो आज का कीमत है वो कितना है, अठारह। तो किताब की कीमत में क्या आ गया, दो की कमी। कहां से कमी आ गया, तो भाई बीस से। जवाब किसमें देना है, परसेंट में, तो सौ से क्या कर दो गुना, तो बीस पचे सौ और दो पचे दस, यानी दस परसेंट की क्या आ गई, कमी। तो मैं आपको दोनों तरीका से समझाते आ रहा हूं, बताते आ रहा हूं, ताकि हमारे भाई हमारे बंधु को एक भी किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ कोई दिक्कत ना हो। तो एक बार कमेंट करके बताओ कि आज की क्लास अभी तक आपको कैसा लगा है, है ना। तो अगर किसी दिन इस प्रकार की प्रॉब्लम आती है, जिस दिन की क्लास लेने में कोई तकलीफ हो रही हो, क्लास किसी तरीका से नहीं लग पा रही है, तो मेरे दोस्त आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, मैं आपको क्लास रिकॉर्ड करके आपको अवेलेबल करवा दूंगा, लेकिन पढ़ाऊंगा जरूर। क्लास रिकॉर्ड करके अवेलेबल करवा दूंगा, लेकिन पढ़ाऊंगा जरूर, क्योंकि मैं पढ़ाने के लिए आया बना हूं, मैं पढ़ाने के लिए बना हूं और आपको रिजल्ट दिलाने के लिए बना हूं। तो मेरे दोस्त मेरे भाई मुझ पे भरोसा रखो और आप ईमानदारी के साथ पढ़ो, है ना, और मैं पूरा पढ़ाऊंगा। तो मेरे दोस्त एक बार आप लोग ये बता दीजिए कि आज की क्लास आप लोग को कैसी लगी, है ना। अगर हमारे इस चैनल पे पहली बार विजिट किए होंगे तो एक बार चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन पे, है ना, एक बार क्या करेंगे, दबा देंगे, ताकि आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन समय पर मिलता चला जाए और आपको हर एक क्लास के बारे में पता चलता रह जाए। तो जल्दी जल्दी से एक बार कमेंट करके बताइए कि आपको आज की क्लास कैसी लगी, है, जल्दी जल्दी बता दीजिए। एक बार कमेंट तो बनती है, एक बार कमेंट तो बनती है प्यारे मित्र, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी, जल्दी से बता दो कमेंट करके। चलिए ठीक है, तो मिलते हैं अगली क्लास, और कल उम्मीद करता हूं कि पक्का लाइव क्लास होगी। Thank you, bye bye.